CLASS 10TH के EXERCISE4.2 का लास्ट यानी कि क्वेश्चन नंबर 6, इसमें दिया है a cottage industry produces a certain number of pottery articles in a day. It was observed on a particular day that the cost of production of each article was 3 more than twice the number of articles produced on that day. If the total cost of production on that day was Rs 90, find the number of articles produced and the cost of each article. एक कॉटेज इंडस्ट्री है जो किसी एक दिन पोट्री यानी कि मिट्टी के आर्टिकल्स बनाती है। ये ऑब्जर्व किया जाता है कि हर एक आर्टिकल का कॉस्ट यानी कि रेट जितने भी आर्टिकल्स एक दिन में बनते हैं उनके दुगने से तीन मोर, थ्री मोर यानी कि तीन ज्यादा है। अगर टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन यानी कि पूरे दिन में बनने वाले पोट्री आर्टिकल्स का कॉस्ट 90 हो, रुपीज 90 हो, तो फाइंड करना है कि कितने आर्टिकल्स प्रोड्यूस हुए हैं और हर एक आर्टिकल का कॉस्ट कितना है। सो सॉल्यूशन स्टार्ट होता है यहां से। सबसे पहले लेट कर लेंगे कि एक दिन में X number of articles produce होते हैं। उसके लिए यहां पर लिखेंगे let the number of articles be X. जो आर्टिकल्स की संख्या है उसको हमने लेट कर लिया एक्स। सो इसके बाद हमें कंडीशन दी है कि हर एक आर्टिकल का कॉस्ट उस दिन बनने वाले जो भी आर्टिकल्स हैं उसके ट्वाइस से थ्री मोर यानी कि तीन ज्यादा होता है। तो यहां पर लिखेंगे then the cost of each article will be, अगर एक्स नंबर ऑफ आर्टिकल्स बनते हैं तो कॉस्ट क्या हो जाएगा, जितने भी आर्टिकल्स बनते हैं उसके ट्वाइस प्लस में थ्री मोर। सो एक्स का ट्वाइस करेंगे, एक्स का ट्वाइस हो जाएगा टू एक्स, इसमें थ्री ऐड कर देंगे, तीन ज्यादा होता है, सो ये हो गया प्लस में थ्री। हर एक आर्टिकल का कॉस्ट हो जाएगा टू एक्स प्लस में थ्री। क्वेश्चन को आगे सोल्व करने से पहले एक सिंपल सा फॉर्मूला बता दूं। टोटल कॉस्ट इक्वल्स टू में होता है टोटल आइटम्स मल्टीप्लाई में कॉस्ट ऑफ ईच आइटम। तो टोटल कॉस्ट कितना दिया है हमें क्वेश्चन में 90, तो टोटल कॉस्ट की जगह हम पुट करेंगे 90, ये किसके इक्वल होगा, टोटल आइटम्स। टोटल कितने आइटम्स बनते हैं, एक्स आइटम्स, तो टोटल आइटम्स की जगह आ जाएगा एक्स। इसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे इसमें cost of each item. Each article का रेट कॉस्ट कितना है, टू एक्स प्लस में थ्री, सो यहां पर आ जाएगा टू एक्स प्लस में three. Simply total cost equals to में नंबर ऑफ आर्टिकल्स मल्टीप्लाई में कॉस्ट ऑफ ईच आर्टिकल। फॉर्मूले को रब कर देता हूं, ये सिंपली आपके समझने के लिए मैंने लिखा था। अब आगे सोल्व करेंगे इसे, तो इस साइड में 90 as it is equals to में x को यहां पर टू एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स का स्क्वायर। इसके बाद x को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा प्लस में थ्री एक्स। अब सभी टर्म्स को एक साइड में ले लेंगे, 90 को भी इधर ले लेंगे। सबसे पहले इधर यहां पर क्या है, ये है टू एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री एक्स, 90 इस साइड में कैसे है, प्लस में दूसरी साइड जाएगा तो हो जाएगा माइनस का 90, इक्वल्स टू में रख देंगे 0। सो ये आ गई हमारी एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इक्वेशन को सोल्व करते हैं नेक्स्ट पेज पर।
ये हमारी equation two x square plus three x minus ninety equals to में जीरो। इसमें ए की वैल्यू है टू, बी की वैल्यू थ्री और सी की वैल्यू माइनस नाइन्टी। तीनों को यहाँ पर लिखेंगे, ए की वैल्यू टू, बी की वैल्यू थ्री और सी की वैल्यू माइनस में नाइन्टी। सिंपली टू से नाइन्टी को मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस नाइन्टी को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस में वन हंड्रेड एटी। माइनस साइन को कुछ देर इग्नोर करेंगे और वन एटी जो आया है इसके फैक्टर करेंगे, जल्दी से कर लीजिए इसके फैक्टर्स। ये आ गए वन एटी के फैक्टर्स। सो इनको अरेंज करेंगे, टू को टू से मल्टीप्लाई करेंगे फोर, फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा ट्वेल्व, यानी कि इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा ट्वेल्व। इसके बाद यहाँ पर बचा थ्री और फाइव, थ्री और फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करने पर आ जाएगा फिफ्टीन। तो आप सिंपली देख सकते हो फिफ्टीन में से ट्वेल्व को अगर माइनस किया जाए तो क्या आएगा थ्री। सो यहाँ पर लिख सकते हैं हम इसे फिफ्टीन माइनस में ट्वेल्व इक्वल्स टू में आ जाता है थ्री, और अगर फिफ्टीन को मैं मल्टीप्लाई करूँ माइनस ट्वेल्व से तो ये आ जाएगा माइनस में वन हंड्रेड एटी। माइनस करने पर हमें थ्री मिल रहा है यानी बी की वैल्यू मिल रही है, और मल्टीप्लाई करने पर हमें माइनस में वन हंड्रेड एटी मिल रहा है। सो जहां पर भी हमारी इक्वेशन में थ्री है उसकी जगह हम पुट कर देंगे fifteen minus twelve. So solve करते हैं इक्वेशन को। सोल्व करने में हमारी फर्स्ट वाली term two x square as it is plus का साइन लगाएंगे। इसके बाद यहाँ पर है थ्री, थ्री की जगह पर फिफ्टीन माइनस ट्वेल्व, तो ये आ गया फिफ्टीन माइनस में ट्वेल्व। अब आ जाएगा यहाँ पर थ्री की जगह पर ये आ गया एक्स, यहाँ पर आ जाएगा एज it is. सो ये x minus ninety equals to में जीरो। आगे सोल्व करेंगे तो हमारी टू एक्स स्क्वायर ये वाली टर्म एज it is, इसके बाद प्लस का साइन लगाएंगे, एक्स को फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा फिफ्टीन एक्स। इसके बाद एक्स को माइनस ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस प्लस माइनस और ट्वेल्व एक्स हो जाएगा ये, ये आ जाएगा माइनस में ट्वेल्व एक्स, इसके बाद माइनस का नाइन्टी और इक्वल्स टू में जीरो। अब सिंपली स्टार्टिंग वाली दो टर्म है, इन दोनों टर्म्स में से लेंगे कॉमन। कॉमन क्या आ रहा है यहाँ पर, इसमें भी x है, इसमें भी x है, सो x common ले लेंगे। ये x common आ गया, x के अलावा तो कोई भी चीज कॉमन नहीं है, सो ब्रैकेट लगाएंगे। x common two x square में से x common ले लिया तो बचेगा क्या यहाँ पर टू एक्स, इसके बाद प्लस का साइन लगाएंगे। फिफ्टीन एक्स में से x common ले लिया तो यहाँ पर बचेगा फिफ्टीन, ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। इसके बाद आगे आने वाली दो टर्म है, इनमें से कॉमन लेंगे, यहाँ पर भी माइनस, यहाँ पर भी माइनस, सो माइनस कॉमन आ गया। इसके बाद यहाँ पर देखो सिक्स के टेबल में ट्वेल्व भी आता है, सिक्स के टेबल में नाइन्टी भी आता है फिफ्टीन टाइम्स पर। सो यहाँ पर माइनस में सिक्स कॉमन ले लेंगे इन दोनों में से। सिक्स के टेबल में ट्वेल्व कब आता है टू पर, सो आ जाएगा टू, और इसके साथ ट्वेल्व के साथ जो एक्स है वो एज it is to के साथ आ जाएगा, ये आ गया एक्स। इसके बाद प्लस का साइन लगाएंगे, ये वाला माइनस हम कॉमन ले चुके हैं तो आएगा प्लस। सिक्स के टेबल में नाइन्टी कब आता है फिफ्टीन टाइम्स फिफ्टीन जा पर, सो यहाँ पर आ जाएगा फिफ्टीन और इक्वल्स टू में रख देंगे जीरो। अब सिंपली यहाँ पर x है, यहाँ पर माइनस सिक्स, इनको इकट्ठा लिख देंगे तो ये आ गया x minus में सिक्स और इसके बाद टू एक्स प्लस फिफ्टीन, यहाँ पर भी टू एक्स प्लस फिफ्टीन ये कॉमन आ जाएगा, ये आ गया टू एक्स प्लस में फिफ्टीन, यानी कि इन दोनों ब्रैकेट्स की जगह इसके और इसकी जगह एक बार ही लिखा जाएगा और इक्वल्स टू में लगा देंगे जीरो। अब सिंपली x की वैल्यू फाइंड करेंगे यहाँ से, इसमें से x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो उसके लिए क्या करना होगा, x minus six equals to में रखेंगे जीरो, x की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस सिक्स को दूसरी तरफ भेजेंगे तो हो जाएगा प्लस का सिक्स। एक वैल्यू तो x की आ गई हमारी ये, दूसरी x की वैल्यू फाइंड करेंगे यहाँ से। सो यहाँ पर कोमा लगाएंगे, इसमें टू एक्स प्लस में फिफ्टीन इक्वल्स टू में रखेंगे जीरो। सिंपली इस साइड में बचेगा x इक्वल्स टू में क्या आएगा, यहाँ पर क्या है प्लस फिफ्टीन, दूसरी साइड जाके हो जाएगा माइनस का फिफ्टीन, और x के साथ यहाँ पर टू कैसे है मल्टीप्लाई में, दूसरी साइड जाके हो जाएगा डिवाइड में। सो ये आ जाएगा यहाँ पर टू, दूसरी x की वैल्यू आ गई हमारी x इक्वल्स टू में माइनस फिफ्टीन अपॉन टू। यहाँ पर जो भी हमने ये रफ वर्क किया है इसको रब कर देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो पीछे वाले पेज पर हमने x को लेट किया था number of articles. So number of articles कभी भी नेगेटिव तो हो नहीं सकते। सो इस x की वैल्यू को कर देंगे हम reject. So number of articles कितने हो जाएंगे हमारे सिक्स। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, और पीछे वाले पेज पर हमने कॉस्ट ऑफ ईच आर्टिकल ये कितना है यहाँ पर आप देख सकते हो टू एक्स प्लस में थ्री। सो यहाँ पर लिखेंगे कॉस्ट ऑफ ईच आर्टिकल ये क्या था हमारा टू एक्स प्लस में थ्री। यहाँ पर इस इक्वेशन में x की जगह पर हम पुट कर देंगे x की वैल्यू जो हमने फाइंड की है सिक्स। सो x की जगह पर यहाँ पर पुट करेंगे six, two as it is आएगा, x की जगह पर आया सिक्स प्लस में थ्री। सिंपली टू से सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे, टू सिक्स हो जाएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस में आ जाएगा थ्री और इक्वल्स टू में आ जाएगा यहाँ पर फिफ्टीन। ट्वेल्व और थ्री को ऐड करने पर आ गया फिफ्टीन। नंबर ऑफ आर्टिकल्स यानी कि एक दिन में टोटल छह आर्टिकल्स बनाए जाते हैं और कॉस्ट ऑफ ईच आर्टिकल, हर एक आर्टिकल का कॉस्ट होता है हमारा फिफ्टीन। यही हो जाएंगे हमारे दोनों आंसर्स सिक्स और फिफ्टीन।